नमस्कार दोस्तों, online learning steno channel में आप सभी का स्वागत है। 80 शब्द प्रति मिनट की गति से संपादकीय dictation शुरू होगी थोड़ी ही देर बाद। दोस्तों, dictation की सभी डिफ़िकल्ट आउटलाइन बनाने का प्रयास हमने यहाँ पर किया है। सारी आउटलाइन ऋषि प्रणाली में बनाई गई हैं। dictation का मैटर और ये सभी डिफ़िकल्ट आउटलाइन आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर भी मिल जाएगी। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप वहाँ से जुड़कर dictation का मैटर और डिफ़िकल्ट आउटलाइन पा सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं 80 शब्द प्रति मिनट। स्टार्ट। पिछले कुछ समय से बाजार में लगातार महंगाई के बढ़ते रुख ने समाज के सभी तबकों को प्रभावित किया है, मगर निम्न आय वर्ग के लोगों के सामने ज़्यादा मुश्किल आई, जिन्हें अपने रोज़मर्रा के खर्चों में कई स्तरों पर कटौती करनी पड़ी। खासकर खाने पीने की चीज़ों की कीमतों ने आम लोगों से लेकर सरकार तक के माथे पर शिकन पैदा कर दी थी। इस मुश्किल से निपटने के लिए सरकार की ओर से कई स्तर पर प्रयास किए गए, लेकिन महंगाई के आंकड़े आंख मिचौली खेलते रहे। हालांकि बाजार में उथल पुथल के बीच कीमतों में तेजी के लिए कई कारक जिम्मेदार रहे और उसका सीधा असर जरूरी वस्तुओं की खुदरा कीमतों पर पड़ा। अब वाणिज्य मंत्रालय की ओर से जारी ताज़ा आंकड़ों में थोक महंगाई का रुख नीचे की तरफ हुआ है। इसके मुताबिक जून लगातार तीसरा महीना है जब थोक महंगाई शून्य से नीचे आ गई। खाने पीने की वस्तुओं, ईंधन, वस्त्रों और निर्मित उत्पादों की कीमतों में गिरावट की वजह से थोक महंगाई में यह गिरावट शून्य से 4.12% नीचे पहुंच गई है।
इसे पिछले 8 साल में थोक मूल्य सूचकांक पर आधारित महंगाई का सबसे निचला स्तर बताया जा रहा है। इससे पहले मई में यह 0 से 3.38% और अप्रैल में 0 से 0.92% नीचे रहा था। थोक महंगाई की दर में कमी होने के बाद यह उम्मीद स्वाभाविक है कि अब बाजार में वस्तुओं की खुदरा कीमतों में भी नरमी आएगी। मगर कई बार थोक महंगाई में गिरावट के बावजूद खुदरा मूल्य पर उसका ज़्यादा असर नहीं पड़ता है। मसलन थोक महंगाई में तो नरमी का रुख देखा गया, लेकिन बाजार में खुदरा कीमतें ऊंची बनी रही। खाने पीने के सामान और खासकर सब्जियों के दाम की वजह से सभी घरों का बजट बिगड़ गया। हालत यह है कि टमाटर जैसी ज़्यादातर सब्जियां साधारण आमदनी के लोगों की खरीदने की क्षमता से दूर है। खाना पीना चूंकि रोज़मर्रा की अनिवार्य आवश्यकता है, इसलिए इसकी वजह से लोगों के सामने अपने अन्य खर्चों में कटौती तक की नौबत है। ऐसे में थोक महंगाई में कमी का असर अगर ज़रूरी सामान की खुदरा कीमतों पर भी पड़े, तभी इसे आम लोगों के लिए राहत के तौर पर देखा जा सकेगा। गौरतलब है कि जून में उपभोक्ता मूल्य सूचकांक बढ़कर 4.81% पर पहुंच गया था। तब भी सबसे ज़्यादा उछाल सब्जियों की कीमतों में ही आई थी। स्टॉप।